नमस्कार दोस्तों, आज की इस UPSC terminology सीरीज में हम एक टर्म सीखेंगे Local Bubble. इसको डिस्क्राइब करने से पहले हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए और आपको बताना कितने कथन सही हैं। पहला कथन है, समाचारों में रहा Local Bubble शब्द भारतीय शेयर बाजार में आई अचानक तेजी से संबंधित है। दूसरा है, गेइया एवं प्लैंक बृहस्पति ग्रह के जुड़वा चंद्रमा है। पहला कथन है, समाचारों में रहा Local Bubble शब्द भारतीय शेयर बाजार में आई अचानक तेजी से संबंधित है। और दूसरा कथन है, गेइया एवं प्लैंक ये बृहस्पति ग्रह के जुड़वा चंद्रमा के नाम है। तो आपको इसका राइट आंसर देना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई भी सही नहीं है। आइए हम इसको डिस्क्राइब करते हैं, Local Bubble है क्या, इसके बारे में जानते हैं। Local Bubble हम इसलिए इसको पढ़ रहे हैं क्योंकि अमेरिका के शोधकर्ताओं ने Local Bubble नामक अंतरिक्ष गुहा का एक थ्री डी चुंबकीय मानचित्र तैयार किया है। अब हम इसमें तीन टर्म आते हैं, एक है Local Bubble, एक है अंतरिक्ष गुहा और एक है थ्री डी चुंबकीय मानचित्र। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं थ्री डी चुंबकीय मानचित्र है क्या। तो थ्री डी चुंबकीय मानचित्र आप इसको पृथ्वी से रिलेट करके देख सकते हैं। जैसे ये है अर्थ, ये आपके सामने है अर्थ। अब अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड हम कैसे डिनोट करते हैं? ये ऐसी रेखाओं के द्वारा, चुंबकीय रेखाओं के द्वारा हम अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं। तो ये जो चुंबकीय मानचित्र होता है, तो चुंबकीय मानचित्र क्या दिखाता है? ये इंटेंसिटी दिखाता है मैग्नेटिक फील्ड की। It shows it shows the intensity of magnetic field. चुंबकीय मानचित्र किसी भी बॉडी के मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी शो करता है। अब जैसे ये अर्थ के केस में हम देख रहे हैं तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी इतनी दूर तक है, मान लेते हैं अभी इतना है, तो ये हो जाएगा कि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी इंटेंसिटी यहाँ तक है। तो चुंबकीय मानचित्र में कुछ जब बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता, जैसे नॉर्मल मानचित्र बनता है वही, बस डिफरेंस ये है कि ये मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी शो करता है। अब इसका तो इसका थ्री डी मॉडल तैयार किया गया है। अब एक टर्म है अंतरिक्ष गुहा, एक टर्म है अंतरिक्ष गुहा, तो इसको भी देख लेते हैं ये क्या है। अंतरिक्ष गुहा यानी स्पेस कैविटी। तो ये क्या है, दो बॉडी के बीच में, दो interstellar body, inter interstellar body का मतलब जैसे कोई पर्याप्त मास हो, बड़ी बॉडी हो, जैसे ये एक हमारा सूर्य है और एक कोई दूसरा तारा हो, इनके बीच का जो माध्यम है ये इंटर इंटरस्टेलर मीडियम कहलाता है। तो ये एक मूवी भी आप देखे होंगे, इंटरस्टेलर मूवी, तो एक तारामंडल से दूसरे तारामंडल में जाने की प्रक्रिया को डिनोट करता है। तो इसमें हम देख रहे हैं अंतरिक्ष गुहा, तो एक बड़ी बॉडी को अंतरिक्ष में एक तारा है और ये दूसरा तारा, तो इनके बीच का जो स्पेस है तो इसे हम कहते हैं स्पेस कैविटी, इसे हम कहते हैं स्पेस कैविटी या अंतरिक्ष गुहा। अब एक टर्म है Local Bubble, तो आइए हम देखते हैं Local Bubble क्या है।
Local Bubble यह एक कैविटी है, स्पेस कैविटी है हमारी आकाशगंगा के इंटरस्टेलर मीडियम में। इसको Local Bubble को आगे से पहले यहाँ पे दो टर्म लिखे हुए हैं, इसको भी पहले हम सीख लेते हैं। एक लिखा हुआ गेइया, ये क्वेश्चन में भी हमने मेंशन किया था, गेइया और प्लैंक, गेइया और प्लैंक ये दो क्या हैं? तो गेइया और प्लैंक ये यूरोपीय स्पेस एजेंसी, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की दो वेधशालाएं हैं, उनका नाम है गेइया और प्लैंक। गेइया, इसको ध्यान से देखिएगा, जी ए आई ए गेइया और Planck, P L A N K. Gaia और प्लैंक ये यूरो, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी की दो वेधशालाएं हैं जिनकी सहायता से हम जो स्पेस कैविटी है उसका और Local Bubble जिसे कहते हैं उसका थ्री डी चुंबकीय मानचित्र तैयार किया गया है। अभी दोनों की भूमिका क्या थी? तो गेइया के द्वारा क्या बनाया गया? गेइया ने, जो गेइया वेधशाला है इसके द्वारा ब्रह्मांडी धूल की अवस्थिति, जो ब्रह्मांड में धूल है, ब्रह्मांडी धूल की अवस्थिति, धूल की अवस्थिति इसमें हमने देखा, मतलब अवस्थिति के बारे में बताया कि कितना मास उसके बीच में एडजस्ट करता है। और स्थानीय बबल की जो Local Bubble है इसकी सीमाएं कि ये कोई जैसे बबल बना देते हैं तो ये कितनी सीमा तक जा रहा है, तो इसका डिनोशन हमने किया गेइया की मदद से। और जो प्लैंक वेधशाला है इसकी मदद से चुंबकीय संरेखण किया, इसकी मदद से चुंबकीय मानचित्र या चुंबकीय संरेखण, मतलब संरेखण कितनी एक बॉडी है तो इसका चुंबकीय क्षेत्र कितनी दूर तक जाता है, तो इसकी रेखाओं का तय किया हमने प्लैंक की हेल्प से और गेइया की हेल्प से ब्रह्मांडीय धूल के बारे में हमने देखा। अब हम आगे चलते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि Local Bubble क्या है। Local Bubble, तो Local Bubble एक कैविटी है, कहाँ पे है ये? हमारी आकाशगंगा में। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? मिल्की वे, मिल्की वे। तो हमारी आकाशगंगा में एक कैविटी है, कहाँ पे है ये? इंटरस्टेलर माध्यम में है। अब हम देखते हैं इंटरस्टेलर माध्यम क्या है। इंटरस्टेलर माध्यम, इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। दो, यूँ ज़्यादा सरल से ऐसे समझ सकते हैं कि ये दो तारों के मध्य का एक स्पेस होता है। अब पहले तो इसको हम बनाते हैं आकाशगंगा का थोड़ा। ये जनरली ऐसे सर्पिलाकार आकाशगंगा होती है, इसमें बहुत सारे तारे आपको देखने को मिलेंगे, बहुत सारे तारे आपको इसमें ऐसे देखने को मिलेंगे, मतलब करोड़ों अरबों तारे आपको आकाश, एक आकाशगंगा में देखने को मिलते हैं। अब इनके बीच में ये जैसे एक ये तारा हुआ, इन दोनों तारों के बीच में जो स्पेस है इसे ही हम क्या कहेंगे?
कैविटी, इसे हम कहेंगे कैविटी। इसके बीच में जो स्पेस है इसे हम कहेंगे क्या? कैविटी। और इसके स्पेस के बीच में जो भी मटेरियल है जिसे हम नहीं जानते हैं अधिकतर, हम उसको कह देते हैं डार्क मटेरियल, उसको हम कहते हैं इंटरस्टेलर माध्यम। दो तारों के बीच में, इसको और अच्छे से जैसे बनाएं, ये जो दो तारे हैं, ये दो तारे हैं, इनके बीच में जो भी मटेरियल है जिसकी जानकारी हमको नहीं है उसको हम डार्क मैटर बोल देते हैं। तो उसको क्या हमने नाम दिया? इंटरस्टेलर मीडियम या इंटरस्टेलर माध्यम। तो इसी इंटरस्टेलर माध्यम में एक Local Bubble का हमने थ्री डी मैग्नेटिक फील्ड बनाया है। किसकी मदद से? गेइया और प्लैंक नामक दो यूरोपीय अंतरिक्ष की वेधशालाएं हैं, इनकी मदद से बनाए। और ये कैविटी कितनी लंबी है? ये एक हज़ार लाइट ईयर वाइड है। लाइट ईयर आप जानते हैं ये दूरी का मापक है, एक साल में लाइट कितना ट्रेवल करती है ये कहलाता है लाइट ईयर। तो जब एक हज़ार साल में लाइट कितना ट्रेवल करेगी, ये बहुत बड़ी माप एक मापक हो जाता है, बहुत बड़ी यूनिट हो जाती है दूरी की। तो एक हज़ार लाइट ईयर जितना, ये एक हज़ार लाइट ईयर जितना डिस्टेंस कवर करता हुआ एक हमको Local Bubble देखने को मिला। तो इसको पहले हम देख लेते हैं, एक थोड़ा सा एक चित्र में देख लेते हैं Local Bubble, तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ये आपके सामने एक चित्र है, इसमें ये हमारा सन हुआ, ये एंटारेस और ये मोजोरिस, तो ये दो तारामंडल हैं। जैसे हमारा ये सूर्य एक तारामंडल हो गया, एंटारेस हो गया और मोजोरिस। इसके बीच में जैसे अब हमारा सन है और एंटारेस के बीच में, तो ये क्षेत्र ये कहलाएगा क्या? Local Bubble. इनके बीच का ये क्षेत्र Local Bubble. तो ऐसा ये जो बन रहा है, तो ये एक बड़ा सा Local Bubble डिनोट किए हैं। तो मतलब Local Bubble मतलब आप समझ रहे होंगे कि एक स्पेस की दो तारों की, ये एक तारा है एक ये तारा, इनके बीच का स्पेस, तो इसको हम इंटरस्टेलर मीडियम कह दिए। और इसी इंटरस्टेलर मीडियम में एक इतना ज़्यादा स्पेस हमको मिला कि वहाँ पे एक हज़ार एक हज़ार लाइट ईयर, एक हज़ार लाइट ईयर की चौड़ी एक कैविटी मिली है, जिसे स्पेस कैविटी मिली है। तो इसी का, इस स्पेस कैविटी का थ्री डी मैग्नेटिक फील्ड तैयार किया गया है, मैप तैयार किया गया। तो आप इसको समझ पा रहे होंगे कि ये लगभग ऐसा ही बनता है क्या, Local Bubble. अब इस Local Bubble का निर्माण कैसे होता है इसको भी देख लेते हैं। Local Bubble बबल का निर्माण हुआ है सुपरनोवा विस्फोट के कारण। सुपरनोवा विस्फोट क्या है? ये एक जब तारा का, कोई भी तारा अपने अंतिम टाइम पे होता है, अंतिम टाइम पे होता है जब कोई भी तारा या उसकी डेथ होने वाली होती है, तब उसके कोर में एक विस्फोट होता है। तारे के कोर में एक बड़ा विस्फोट होता है जिसे हम कहते हैं क्या, सुपरनोवा विस्फोट। तो इसी सुपरनोवा विस्फोट के क्रम में एक सुपरनोवा विस्फोट हुआ चौदह मिलियन साल पहले, आज से चौदह मिलियन साल पहले। तो जिस भी कैविटी का या जिस भी स्पेस कैविटी का हमने ये थ्री मॉडल तैयार किया है, थ्री चुंबकीय मॉडल तैयार किया है, तो उसका निर्माण हुआ है चौदह मिलियन साल पहले के एक सुपरनोवा विस्फोट के द्वारा। और इसका अध्ययन हम क्यों कर रहे हैं, Local Bubble का अध्ययन, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, मतलब इसका थ्री मैप बनाने की आवश्यकता क्या हमको महसूस हुई। तो इससे क्या हमको फायदा होगा कि तारों की उत्पत्ति संबंधित प्रश्नों को हल करने में हमको हेल्प मिलेगी और ब्रह्मांड के रहस्यों को उजागर करने में भी हमको हेल्प मिलेगी। अब ये तारों की उत्पत्ति का क्यों हेल्प क्या है अभी हम नहीं जान रहे हैं तारों की उत्पत्ति कैसे हुई। तो रियल में मतलब कोई नहीं अभी कह सकता कि हाँ यही थ्योरी सही है, सिर्फ संभावनाएं हैं कि इसकी थ्योरी ज़्यादा सही है, इसकी थ्योरी कम सही है। तो इसीलिए अभी पूरा किसी कंक्लूजन पे साइंटिस्ट पहुंचे नहीं हैं, तो अभी लगातार खोज जारी है। इसी क्रम में उन्होंने एक Local Bubble का थ्री मैप तैयार किया है, तो इसको याद रखिएगा। Local Bubble कोई शेयर मार्केट सब अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये किसी भारतीय शेयर बाजार में आई अचानक तेजी से संबंधित नहीं है। और गेइया और प्लैंक ये बृहस्पति ग्रह के जुड़वा चंद्रमा नहीं है। ये क्या है? ये यूरोपीय स्पेस स्टेशन, अंतरिक्ष, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के क्या है ये वेधशालाएं हैं, वेधशालाएं। UPSC इस समय पर ऐसे ही क्वेश्चन बनाता है, एक आपको इकोनॉमी से दे देता है और एक आपको जियोग्राफी से बना के दे देता है, कठिन बना देता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, कोई नहीं।